इस बहुत सीरियस मुद्दे पर अश्वनी उपाध्याई जी बीच में नहीं बोलेंगे ये मेरी इनसे बिनम्र प्रात्ना भी है दिखिए दो बातें बड़ी के लिए हैं पहली चीज भारत की सेना भारत की सेना देश के किसी की इवेंचुवेलिटी के लिए हाइली प्रोफ सेनाओं के अंग जो हैं हाइली प्रोफेशनल हैं और हम किसी दुश्मन को भी धूल चटा सकते हैं इसमें कहीं कोई दो राए नहीं अगर चीनी मीडिया और चीनी अरे साब राहूल गांधी सबूत मांग रहे थे सर्जिकल स्ट्राइक के बाद राहूल गांधी सबूत मांग रहे थे इसलिए आपको शरम नहीं आती है आपको अलाज नहीं आती है कि देश के मुद्दे पर भी आप राजनीती कर रहे हैं आपके वक्तव कर लें और आप निरलज्जता की सीमा लांग रहें आप से करबद्ध प्रार्थना की थी कि प्लीज मेरे बीच में मत बोलें आप जो बोलते हैं मैंने सुना आप जो शब्यूच करना चाहें आपको आपका समय आएगा आप राओं जानी के वक्तव अपर या रही है इस तरीके पर इंगा प्र्शाशन भी और प्रशाशन भी कम जो आज का ये जो माति शुरू ही रावनाग रही है अगर आप इनकी आवाज नहीं बंद कर सकते हैं तो मुझे बता दीजे मैं इंसे तेज बोल सकते हैं अगर आप नहीं जबाब दे सकते हैं तो आप कहिए कि हमारे पास जबाब नहीं है चीनी मीडिया ने नहीं चीनी विदेश मंत्राले ने क्या कहा है उसको जरा देखिए चीनी विदेश मंत्राले ने कहा वो हमारा हिस्सा हम ये कर रहे हैं अभी करनल शिंदान सिंग जी ने अच्छी बात कही कि वो अपने एरिये में काम कर रहा हमे परिषों को बताते हैं तो यह देश के नागरीकों में सुरक्षा का भाव कैदा करेंगा कांग्रिस सही पूरा लेश आपके साथ-कड़ा होगा भारती जनता-पर '. के साथ खड़ा हुआ है प्रधानमंत्री खाली भारती जंता पार्टी के नहीं है प्रधानमंत्री पूरे 127 करोड के मुल्क के हैं हमें प्रधानमंत्री पर भरोसा है प्रधानमंत्री पर भरोसा है हमें अपनी सेना पर भरोसा है हमें अपनी सरकार पर भरोसा है लेकिन सरकार क की जिम्मेवारी है सरकार की जिम्मेवारी है कि हमें संतुम्न रखे हमें सुरक्षित रखे और अगर कोई बात आती है तो उसकी बात को सही तरीके